इस बार नए topic add हुए है research aptitude में जैसे positivism और post-positivism इसके अलावा हम बात करेंगे इस वीडियो में hypothesis के बारे में जो करें स्टार्ट करते हैं positivism और post-positivism से पहले जो positive approach हम जो अपनाते थे जिसका की मतलब है scientific methods को अपना के जो natural phenomenon है जो सच है जो truth है उसको verify करना positivism में आता है positivism से पहले जो था वो theologism था जिसका की मतलब कि जो सच्चाई है जो दुनिया है उसको हम ये मानते थे कि ये भगवान के control में है या देवताओं के control में है तो आपने काफी पहले की कहानिया सुनी होंगी जिसमें हम ये मानते थे कि जो भी प्रकोप है जैसे बार है सूका है ज्यादा बारिश है ये देवताओं की वज़य से हो रहा है जहां पे तर्क का कोई भी स्थान नहीं था जहां पे research का कोई भी स्थान नहीं था ये हमारी मानताई थी जो हमारे अंदर से आती थी तो ये जो theologism का समय था उसके बाद धीरे-धीरे इंसान ने तर् करना शुरू करा, validate करना शुरू करा through experimental tests, through statistics तब जाके positivism आया जहां माना गया कि भाई कोई भी चीज है उसको हम scientific test से बिलकुल prove कर सकते हैं, perceive कर सकते हैं कि actually such क्या है और उसकी पीछे logic क्या है तो ये difference है, positivism में और उससे पहले जो theologism आता था लेकिन positivism ही entirely सही नहीं है या कोई भी चीज हमें समझ नहीं है तो ऐसा जुरूरी बिलकुल नहीं कि वो scientific method apply करके और उसको validate करके फिर ही उसको समझा जाए, post-positivism या post-positivistic approach जो उसके बाद आई उसमें ये बतायागे कि भाई, इनसान के पास already जो आप scientific test में कर रहे हैं, इनसान के दिमाग में already same वही चीज अवेलेबल है, यानि कि वो एक conjuncture या एक fair guess लगा सकता है चीजों के बारे में और उसके बेहाफ पे चीजों को समझ सकता है, तो पॉजिटिविजम में क्या है कि entirely dependent है, scientific research के उपर, post-positivistic approach जो है वो ये कहती है कि भाई, चले scientific approach अच्छी है, आप चीजों को समझ सकत हैं, लेकिन इनसान के mind में ये सब चीज़ें already हैं, आप already guess कर सकते हैं और चीजों को पता लगा सकते हैं, तो ये इनके बीच में difference है, हालाक ये बहुत मुझे important नहीं लगता कि इसमें से काफी जादा चीज़ें आएंगी, इसके बाद अभी जो हम बात करने वाले हैं, हम ब देखें, तो जैसे suppose अगर हमारा जो guess है, या जो हमारी hypothesis है किसी चीज़ के बारे में, तो hypothesis कैसे बनी, एक तो हमारा अगर कोई belief है, उससे भी hypothesis बन सकती है, हमने कुछ चीज़ें already research में पढ़ी है, हमने उनके basis पे एक fair guess लगाया है, एक smart guess लगाया है, वो हमारी hypothesis बन जाती है तो hypothesis का यहां क्या मतलब होता है, कि natural phenomenon का कोई भी explanation जिसके पीछे evidences बहुत कम है, यानि कि हमें लगता है कि यह साही है, यह बिल्कुल साही है, और इसलिए, you know, हम research पे अपनी hypothesis वही बनाता है, जो हमारा belief होता है, कि भाई, यह चीज़ ऐसी ऐसी होनी चाहीज़ पे research होई न है, जो हमारा guess है, वो सही है, तो सबसे पहले बनती है hypothesis, जो कि हमारे mind में बनती है, then हम use करते है statistics, हम use करते है research methodology, और फिर यह देखते हैं कि जो हमने hypothesis बनाई है, वो सही है या नहीं है, तो hypothesis के काफी parts होते हैं, जिसमें आज हम बात करेंगे, अगर उनका वरगी करण किया ज होती है, एक होती है directional hypothesis, एक होती है non-directional hypothesis, तो इसको example से समझ सकते हैं, इसका क्या मतलब है, suppose हमने पिछले वीडियो में जो research episode का first part था, अगर आपने नहीं देखा है, तो please देख लीजे, उसमें हमने एक example लिया था, caffeine का और नींद का, तो आप सब को पता है कि हम जतना ज्या ऐसा topic ले सकता है, suppose अगर हम topic लें कि caffeine और नींद के बीच में क्या सम्मंद है, कम होगी, ज्यादा होगी, हमें नहीं पता, यानि कि कोई direction नहीं है, किस तरिफ ये research मुड़ेगी हमें पता नहीं, बस हम ये research करने जा रहे हैं कि caffeine और नींद के बीच में कुछ तो सम्मंद है, जो कि हमें पता लगाना है, directional की बात करें, तो same, अगर हम हमारा जो hypothesis है, वो ये है, कि अगर हम caffeine जादा पियें, तो हमारी नींद कम हो जाएगी, यानि कि direction आप दे रहे हैं, हमने correlation की बात की थी, positive या negative correlation की, तो अगर आपको direction पता है, कि आप कहां मुड़ रहे हैं, और किस स हो रहे हैं, ये आपने already judge कर लिया है, ये समझ लिया है, ठीक है, तो उस पे जब आप hypothesis बना के उस पर test करते हैं, तो वो directional hypothesis होती है, suppose हमने hypothesis बनाए कि caffeine जादा पीने से नींद कम हो जाती है, ये हमने hypothesis बनाई है, अभी उस पर test नहीं हुआ है, तो अब ये जो hypothesis है, इसको हम कह करना चाहते हैं, through experiments, या through statistics, या through research methods, उसको हम alternate hypothesis कहते हैं, ठीक है, तो ऐसा ज़रूरी नहीं कि हम जो hypothesis लेते हैं, या अगर आप PhD भी करें, कभी कभी आप उसमें अगर कोई research topic लेते हैं, या कोई hypothesis बनाते हैं, ऐसा हमेशा ज़रूरी नहीं होता कि experiment के end में आपकी hypothesis हमेशा सह रहेगी, कभी कभी आपकी hypothesis गलत भी हो सकती है, उसका आपकी research पर कोई problem नहीं होता, यानि कि आप जब thesis लेगें तो आप यह लेखेंगे कि मैंने hypothesis यह सोची थी, लेकिन यह नहीं हुई, यह hypothesis valid ना होके, यह validate हो नहीं पाई hypothesis, ऐसा हम कर सकते हैं, ठीक है, जो हम, जिस चीज कर रहे हैं कि caffeine ज़्यादा पीने से नींद कम होती है, यह alternate hypothesis है, तो इसके उलट एक और hypothesis हम मानते हैं, जो कि इसके just against होती है, जिसको हम कहते है, null hypothesis, तो अगर हमारी hypothesis कहती है कि ज़्यादा caffeine कम नींद, तो null hypothesis कहती है कि caffeine और नींद का कोई संबंद नहीं है, तो जब हम alternate hypothesis को test स प्रूब नहीं कर पाते हैं, तो automatically null hypothesis validate हो जाती है, और अगर हम alternate hypothesis को validate कर ले जाते हैं, तो null hypothesis जो होती है, वहाँ खारेज हो जाती है, तो हमेशे ध्यान रखिए, दो type की hypothesis है, null hypothesis और alternate hypothesis, तो guys आपने बहुत सुना होगा, type 1 error, type 2 error यह क्या होता है, इसको समझ लेते हैं, अगर आपको null hypothesis, alternate hypothesis समझ में आ गया है, तो type 1, type 2 error बहुत सुरल सी चीज है, यह type 1 और type 2 error यह research में किये गए errors है, यानि कि कभी-कभी जो research होती हैं, उसमें गलतियां हो जाती है, जिसके जिसे गलत परिनाम आ जाते हैं, गलत conclusions आ जाते हैं, तो ऐसे जो errors होते हैं, उनको दो parts में divide क किया गया है, type 1 और type 2, तो type 1 error जो होता है, वो बड़ा error है, इसलिए उसको number 1 rank पर रखा गया, यह तो मतलब बहुत ही गलत है, अगर ऐसा हो गया, और type 2 error भी एक type का error है, एक गलती है, लेकिन उसको छोटा माना गया है type 1 error से, तो type 1 error जो होता है, वो error है, जिसमें अगर आप कि null hypothesis सही होती है, मतलब कि आपने जो hypothesis सोचे कि भाई, ऐसा ऐसा होना चाहिए, वो alternate hypothesis थी, उसके उलट क्या थी? Null hypothesis, ठीक है, तो actually क्या है, असल में null hypothesis सही होनी चाहिए थी, लेकिन आपने जो गरवड़ी की है, उसके जैसे आपकी alternate hypothesis सही आ रही है, तो यह type 1 error है, जब null hypothesis सही होती हुए भी गलत आप कर दें, ठीक है, यानि कि suppose अगर caffeine और नींद की बीच में कोई संबंद ना हो, और आप कुछ गरवड़ी कर दें, data collection में, data interpretation में, कि ऐसा दिखने लगे कि भाई, caffeine और नींद की बीच में कोई संबंद है, ठीक है, तो आपकी alternate hypothesis सही हो जाएगी, जब की सही होने चाही थी, null hypothesis, तो यह type 1 error है, क्योंकि आपने गरवड़ी करके गलत आपने result यहाँ पे आप ले आए हैं, अब बात करते हैं, type 2 error की type 2 error, just its का उल्टा है, इसका मतलब की जो alternate hypothesis है, वो सही थी, लेकिन आपने कुछ गरवड़ी कर दी research में, और आपकी अपनी alternate hypothesis गल प्रूव नहीं कर पाए, ठीक है, तो type 2 error मतलब जो सही चीज थी, आपके अपनी जो alternate hypothesis थी, वो आप प्रूव नहीं कर पाए, लेकिन जो type 1 error है, वो 1 पे लिए है, क्योंकि आपने गलत चीज को सही प्रूव कर दिया, तो गलत चीज तो सही बिलकुल प्रूव नहीं होने च type 2 error में आती है, so guys, this was all about hypothesis and positivism and post-positivistic approach in research methodology, I hope कि आपको समझ में आया होगा, मैंने कोशिश की है, बहुत सरल शब्दों में आप सबको समझा हो, वीडियो पसंद आया, प्लिस लाइक कीजिए, ऐसी वीडियो देखें चल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, और बगल में ब झाल